हेलो एवरीवन, मैं नमित कुमारी आप सबका वेलकम करती हूँ आपके अपने चैनल commerce Hurricanes पर। बच्चों, आज हम unit 2 start करने जा रहे हैं जिसका नाम है classification of value education. आज हम इसमें क्लासिफिकेशन पढ़ने वाले हैं और एक बात आपको अभी से ही बता दूं कि मैं आपको सिर्फ मीनिंग ही नहीं बताऊंगी बल्कि साथ-साथ बहुत इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल्स भी बताने वाली हूं। ऐसे example जो आपके डे टू डे लाइफ में यूज होते हैं ताकि आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे से याद हो जाए। जैसे ही आप बुक खोलेंगे आपको एकदम से याद आएगा हमने video में ये सब सुना था और वही आपको बुक में मिलेगा। और ये एग्जाम्पल्स हो सकता है आपकी बुक में ना भी हो, तो इसीलिए example आप अच्छे से सुन लीजिए और उनको याद कर लीजिए ताकि आप एग्जाम में अच्छे से आंसर अटेम्प्ट कर सकें। देखिए, हमेशा ध्यान रखना है कि थ्योरी में अच्छे मार्क्स आपको तभी मिलते हैं जब आप बहुत अच्छे एग्जाम्पल्स अटेम्प्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, मगर उससे पहले अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और video pasand aaye toh doston के साथ share karna mat bhooliega, लाइक कीजिएगा। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं जो हमारे आज के टॉपिक है। तो फर्स्ट टॉपिक है हमारा classification of value education, यानी कि वैल्यूज कितने टाइप्स की होती हैं और उनको हमने किस किस कैटेगरी में डिवाइड किया है। एक बात आपको मैं अभी बता दूं, हमने अपनी फर्स्ट यूनिट में टाइप्स ऑफ value education जो पढ़ा था वो एक अलग चीज़ थी और classification of value education एक अलग चीज़ है, तो कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। क्लासिफिकेशन का मतलब होता है कि जितनी भी हमारे पास वैल्यूज़ हैं ना, हमने उनको किस किस कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है। अब हम ये तो जान ही चुके हैं कि वैल्यूज़ क्या होती है और इसकी एजुकेशन हमारे लिए कितनी इंपॉर्टेंट है। अब हम ये समझ लेते हैं कि हमारे पास वैल्यूज़ कैसे होती हैं। फर्स्ट है पर्सनल वैल्यू। जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, पर्सनल values एक पर्सन के ऊपर डिपेंड करती है। देखिए, बचपन से लेकर बड़े होने तक हम बहुत सारी वैल्यूज़ सुनते हैं, सीखते हैं, मगर उनमें से कुछ ही वैल्यूज़ ऐसी होती हैं जिनको हम अपनी ज़िंदगी में ढाल लेते हैं। तो जिन वैल्यूज़ को हमने अपना लिया है, जिन्हें हम फॉलो कर रहे हैं, वो पर्सनल values होती है और हर इंसान की पर्सनल वैल्यू अलग-अलग होती है। इसको एक example से समझते हैं। सपोज करते हैं कि एक फैमिली में जो फादर हैं वो आर्मी से रिटायर है या एयरफोर्स से रिटायर है, ठीक है, डिफेंस पर्सनल है। ऑब्वियसली वो डिफेंस डिसिप्लिन और पंक्चुअलिटी अपने घर में लागू कर रहे हैं। वो बच्चों को शुरू से सिखा रहे हैं कि पंक्चुअल रहो, डिसिप्लिन में रहो, ठीक है। मगर अब उसके अगर दो बच्चे हैं, एक बच्चा है जो उनकी बात बिल्कुल फॉलो कर रहा है और अपने अंदर पंक्चुअलिटी और डिसिप्लिन लेकर आया है। दूसरा बच्चा ऐसा है जो बचपन से सुनता तो आ रहा है लेकिन वो सुन सुन के पक चुका है और वो कहता है क्या फालतू बोलते हैं, मुझे नहीं सुनना ये सब। वो पंक्चुअल भी नहीं है और वो डिसिप्लिन में भी नहीं है। अब एक ही तरह की वैल्यूज जो एक घर में दी जा रही थी वो एक ने अपनाई, एक ने नहीं अपनाई, है ना। तो जो वैल्यूज हम पर्सनल इंडिविजुअल अपना लेते हैं उसे हम पर्सनल values कहते हैं। क्लियर हो गया?
चलिए नेक्स्ट आता है family values. ये ऐसे वैल्यूज़ हैं जो हमें अपनी फैमिली से विरासत में मिलते हैं, यानी हमारे घर का माहौल ये संस्कार हमारे अंदर डालता है। ठीक है, जैसे कि एक example है, सपोज करते हैं कि घर में जो, ये एक बता दूं मैं आपको, family values में क्या होता है कि जो घर का लीड होता है ना, यानी हेड होता है, वही घर को चला रहा है, वो संस्कार सब में डालने की कोशिश करता है, ज़्यादातर उसी के संस्कार फॉलो होते हैं। जैसे कि अब example से समझते हैं, एक example है कि घर में जो फादर हैं या दादाजी हैं, सपोज करते हैं head head of the family दादाजी हैं, उनका ऐसा नेचर है कि वो कभी भी किसी का पैसा नहीं मारते। ठीक है, अगर किसी से उधार लिया है तो वो टाइम पे उधार चुकाते हैं, वो कभी झूठ नहीं बोलते हैं। ठीक है, हमेशा ऑनेस्टी के दिखाते हैं। अब घर में भी वही चीज़ अप्लाई हो रही है, वो खुद ऑनेस्ट है, आगे उन्होंने अपने बच्चों को भी ऑनेस्टी सिखाई है, बच्चों को शुरू से सिखाया है कि बेटा किसी का पैसा नहीं मारना, किसी का हक नहीं मारना, है ना। अब ये धीरे धीरे फादर, फिर फादर से बच्चों में ये चीज़ ऑटोमेटिकली आना स्टार्ट हो जाती है। तो जो वैल्यूज़ हमें फैमिली से मिलती हैं उन्हें हम family values कहते हैं। क्लियर हो गई बात? वो एक अलग बात है कि आप उनको अपनाना चाहते हो या नहीं, लेकिन अगर आप अपने हेड की दी गई वैल्यूज़ अपना लेते हो तो वो फैमिली वैल्यू में आता है। थर्ड है सोशल values, जो हमें सोसाइटी से मिलती है। जिस सोसाइटी में हम रह रहे हैं उसके भी कुछ कायदे, कानून, उसूल, आदर्श होते हैं। अब जिस सोसाइटी में मैं रह रही हूँ या आप रह रहे हैं, वहाँ जैसा माहौल है वही आप धीरे धीरे अपनाना शुरू करते हैं। जैसे कि अगर आपकी सोसाइटी में इक्वालिटी है, जस्टिस है, फ्रीडम है, तो आपको उन्हीं चीज़ों की आदत होगी और आप वैसे ही रहेंगे। ठीक है, जैसे इंडिया में फीमेल्स को पढ़ने का अधिकार है, है ना, जॉब करने का अधिकार है, इवन हर कर, किसी को अपनी एक्सप्रेस फीलिंग्स एक्सप्रेस करने का अधिकार है, तो हमें उन चीज़ों की हैबिट है। अब सपोज हम किसी ऐसी जगह रह रहे होते जहाँ इन चीज़ों की आज़ादी नहीं होती, तो हम वही चीज़ अपनाते और हमारा बिहेवियर, हमारा बिलीफ वैसा ही बन जाता। बात क्लियर हुई? नेक्स्ट है moral values. Moral values का मतलब कि जिस सोसाइटी में हम रह रहे हैं उस सोसाइटी में रहने के लिए कुछ आदर्शों का हमें पालन करना होता है, और जिन आदर्शों का हम पालन कर रहे हैं, जिन रूल्स को हम फॉलो कर रहे हैं, वो हमारे moral values होते हैं। अब आप कहेंगे मैम सोसाइटी वैल्यू में भी आपने यही कहा था कि समाज ने हमें जो सिखाया, moral value में भी आप यही कह रहे हैं, क्या डिफरेंस है? तो देखिए घबराना नहीं है, मैं आपको सब कुछ क्लियरली बताऊंगी। सोशल values का मतलब कि जिस सोसाइटी में आप रह रहे हैं ना, उस सोसाइटी में आप जो कुछ देख रहे हैं, ऑब्जर्व कर रहे हैं, वहां के जो संस्कार है वो आपने अपना लिए, आपने उन चीजों को अपनाया। ठीक है, अब moral values क्या कह रहा है कि हर सोसाइटी के अपने कुछ कायदे कानून होते हैं जिनका पालन आपको करना है, आप अपनाएं या ना अपनाएं आपको वो पालन करना पड़ेगा, वो होते हैं moral values. आई बात समझ में?
जैसे कि अगर हम जैसे हमारे सोसाइटी में मॉरल क्या कहता है, हमारा मॉरल ये बोलता है कि भाई प्रॉपर्टी जो है सरकार की प्रॉपर्टी उसे खराब ना करिए, ठीक है, गंदगी ना फैलाएं, यानी आसपास अगर कहीं घूम रहे हैं रोड वगैरह पे या कहीं पे भी हैं आप तो कचरा वहाँ ना फेंकें, किसी के साथ मारपीट ना करें। तो ये सोसाइटी के कुछ रूल्स हैं, कानून हैं, या ये कह लो कुछ संस्कार हैं जो हर किसी में होने चाहिए। तो जब सोसाइटी में रहने के लिए, सर्वाइव करने के लिए आप कुछ रूल्स का फॉलो कर लेते हो, वो moral value हो जाता है। तभी तो हम आजकल क्या देख रहे हैं कि गंदगी लोग बड़ी आसानी से फैलाते हैं, कार में जा रहे हैं सामान बाहर फेंक दिया है ना, या फिर किसी टूरिस्ट प्लेस पे गए हैं वहाँ इमारतों पे कुछ कुछ लिख कर आ जाते हैं। ऐसा क्यों कर रहे हैं लोग? क्योंकि उनके अंदर moral values खत्म हो गए हैं। सोसाइटी कहती है ये सब मत करो, ठीक है, ये सोसाइटी का रूल है या संस्कार है, आदर्श है, लेकिन हम कहते हैं हम तो करेंगे भैया, हम तो मानेंगे ही नहीं, तो ये हमारे moral value गिर रहे हैं, इसीलिए तो हम ऐसा कर रहे हैं। नेक्स्ट है spiritual values, यानी कि स्पिरिचुअलिटी, आध्यात्मिक से जुड़ना। हर किसी के अंदर कहीं ना कहीं आध्यात्मिक छुपा होता है, भगवान पे कहीं ना कहीं हमें भरोसा होता है। अब भगवान के साथ कनेक्ट होना ही स्पिरिचुअलिटी नहीं होता। स्पिरिचुअलिटी का मतलब है मेडिटेशन करना, ठीक है, अपने अंदर झांकना, अपने सेल्फ अवेयरनेस करना कि भाई मैं क्या कर रहा हूँ, क्यों कर रहा हूँ, कैसे कर रहा हूँ, मैं सोसाइटी के लिए क्या कर रहा हूँ। अपने अंदर, अपने गिरेबान में झांक कर देखना कि हम क्या है और क्या कर रहे हैं। तो जब हम सेल्फ अवेयर हो जाते हैं और स्पिरिचुअलिटी में चले जाते हैं, यानी अच्छे अच्छे कर्म करते हैं, वो spiritual values होती हैं। नेक्स्ट आता है cultural values. हर कल्चर में अपने कुछ संस्कार, कुछ आदर्श, कुछ वैल्यूज होते हैं जो हमें फॉलो करने चाहिए। ये वैल्यूज हमें हमारा कल्चर सिखाता है, ठीक है। ये किसी किताब में नहीं लिखा, ये कहीं फैमिली से नहीं सीख रहे हो आप, आपका कल्चर आपको सिखा रहा है। अब आप कहेंगे ये कैसे हो सकता है? देखिए, कुछ ऐसे कल्चर्स हैं जहाँ पर फ्रीडम दी जाती है पूरी तरीके से, ठीक है। फ्रीडम है, लड़के लड़कियों को आराम से पढ़ने की आज़ादी है, अपने लिए लाइफ पार्टनर चुनने की आज़ादी है। तो उनका कल्चर उन्हें ये चीज़ें सिखाएगा, फ्रीडम, जस्टिस, इक्वालिटी, ठीक है। तो जब हमारा कल्चर हमें कुछ सिखा रहा है, वो हमारा क्या हो जाएगा, cultural values. जैसे एक बहुत अच्छा example मेरे माइंड में आ रहा है, सिख रिलीजन में है, गुरुद्वारे में अगर आप कभी गए हो तो आपने देखा होगा वहाँ पे फ्री लंगर दिया जाता है और जूतों की सेवा भी की जाती है, मतलब जूते वगैरह रखे जाते हैं, साफ सफाई की जाती है उनकी, बर्तन भी साफ किए जाते हैं। अमीर अमीर घर के लोग ऐसा करते हैं। अब अमीर अमीर लोगों को किसने सिखाया कि आइए जूते साफ कीजिए या झूठे बर्तन साफ कीजिए या गुरुद्वारे की सफाई कीजिए? ये किसने सिखाया उनको? उनके कल्चर ने सिखाया। तो ऐसे ही हर धर्म में, हर रिलीजन में, हर कल्चर में कुछ ना कुछ अच्छा होता है जो हमें सीखना है और हमें अपनाना है। क्लियर हो गई बात?
नेक्स्ट आता है trans cultural values. Trans cultural का मतलब क्या है कि हर कल्चर के अंदर अपने अपने कुछ ना कुछ अच्छे वैल्यूज होते हैं। हर रिलीजन के अंदर भी अच्छे वैल्यूज होते हैं, हर कल्चर के अंदर भी अच्छे वैल्यूज होते हैं, मगर कुछ ऐसे वैल्यूज हैं जो सभी कल्चर्स में सेम होते हैं। ठीक है, तो जो वैल्यूज सभी कल्चर में सेम होते हैं उसे हम trans cultural values कहते हैं। जैसे कि जस्टिस, इक्वालिटी, फ्रीडम, कॉपरेशन, ये सारी फीलिंग हर कल्चर में है। हर कल्चर के लोग जस्टिस करना चाहते हैं, फ्रीडम देना चाहते हैं, एक दूसरे की मदद करना चाहते हैं, कॉपरेशन में रहना चाहते हैं, मतलब मिलजुल के रहना चाहते हैं। ठीक है, ऑनेस्टी है, हर कल्चर में होती है। तो जब कोई ऐसे वैल्यूज जो सभी कल्चर के अंदर आए वो ट्रांसकल्चरल होता है। I think यहाँ तक सभी को क्लियर हो गया और एग्जाम्पल्स के साथ आपको समझ आ रहा है। देखिए मैं ऐसे example दे रही हूँ जो आपको बहुत आसानी से याद हो जाएंगे, आपको रटना कुछ भी नहीं है। मैंने आपको पहले भी कहा था कि इस सब्जेक्ट की खासियत ये है कि इसमें रटना कुछ नहीं है, जो आप डेली लाइफ में देखते हैं, महसूस करते हैं, वही आपका सब्जेक्ट है। नेक्स्ट है एथिकल वैल्यूज। एथिकल का मतलब होता है कि कुछ आ, ऐसे सिद्धांत होते हैं जो हमें फॉलो करने चाहिए ताकि हम समाज में एक अच्छा नागरिक बन सके, उन्हें हम एथिकल वैल्यूज कहते हैं। नेक्स्ट आता है इंस्ट्रूमेंटल वैल्यूज, यानी कि ये वैल्यूज इंस्ट्रूमेंट की तरह काम करते हैं, यानी हथियार की तरह काम करते हैं। अगर आप इन वैल्यूज का इस्तेमाल करेंगे तो फ्यूचर में आपको बेनिफिट होगा, फ्यूचर में आपको सक्सेस मिलेगी। जैसे कि एजुकेशन। एजुकेशन क्या है? एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिससे आप अपने आप को तरक्की पे पहुंचा सकते हैं। पॉलिटिकल पावर भी एक इस तरह का हथियार है जिससे कि आप सब कुछ कर सकते हैं। तो कुछ ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स जिनके जरिए फ्यूचर में बहुत पावरफुल, सक्सेसफुल बन जाए, पैसा कमाए, नाम कमाए, वो इंस्ट्रूमेंटल वैल्यूज होता है। एस्थेटिक वैल्यूज। एस्थेटिक का मतलब होता है कलाकृति होना। हर इंसान में कहीं ना कहीं कोई ना कोई कला छुपी होती है। मैंने बहुत से लोग ऐसे देखे हैं जो कहते हैं मुझे तो कुछ भी नहीं आता, ना डांस आता, ना सिंगिंग आती, ना आर्ट आता है, मुझे कुछ नहीं आता। बट ऐसा नहीं है, हर इंसान में कुछ ना कुछ खास बात होती है और जब आप अपनी उस खासियत को पहचान लेते हैं वो आपकी एस्थेटिक वैल्यू हो जाती है। जैसे कि अगर आपको नेचर से प्यार है, पौधों से प्यार है, तो आप गार्डनिंग कर सकते हैं। आपको गाना पसंद है, आप सिंगिंग डांसिंग कर सकते हैं, पेंटिंग बना सकते हैं, आप पेंटर बन सकते हैं, कविता लिख सकते हैं, आप पोइट्री कर सकते हैं। ठीक है, तो एस्थेटिक वैल्यू मतलब कला होना किसी में।
नेक्स्ट है democratic values. Democratic value का मतलब कि जहां पर भी हम रह रहे हैं वहां पर हमें हर तरह की आज़ादी होनी चाहिए। आप सभी को पता है इंडिया क्या है, एक डेमोक्रेटिक कंट्री, जहां पर सबको बोलने का अधिकार है, अपने, अ, जो वो चाहता है वो करने का अधिकार है, बिजनेस करने का अधिकार है, हर चीज़ का अधिकार हमें मिला हुआ है। हमारे यहाँ जो गवर्नमेंट है वो फॉर द पीपल है, बाय द पीपल है एंड ऑफ द पीपल है। अब जैसा ये हो रहा है डेमोक्रेटिक कंट्री में आप रह रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप कुछ भी करेंगे, ठीक है, कि आपने उठाई मशाल और जाके बिल्डिंग्स जला दी या बसेस जला दी, नहीं, ये नहीं, ये फ्रीडम नहीं है। फ्रीडम का मतलब है कि आप जो कर रहे हैं, जो सीख रहे हैं, जो अच्छाई आपके अंदर है उसको समाज में फैलाइए। अगर आपके अंदर कुछ अच्छी चीज़ है तो आपके पास अधिकार है कि आप वो चीज़ दूसरों को बताएं, समझाएं, ठीक है। तो वो होता है democratic values. डिसवैल्यू ये बहुत इंपॉर्टेंट है। डिसवैल्यू को हम नेगेटिव वैल्यूज भी कहते हैं। देखिए अभी तक हमने जितनी भी वैल्यूज पढ़ी थी ये सारी पॉजिटिव थी, क्योंकि ये इंसान के अंदर अच्छी अच्छी चीजें डाल रही थी। डिसवैल्यू है नेगेटिव वैल्यू। ये वो वैल्यूज हैं कि अगर ये किसी इंसान के अंदर आ जाए ना तो उस इंसान का, उस इंसान की तरक्की रुक सकती है, वो इंसान समाज में नीची नज़रों से देखा जाएगा, वो इंसान कभी भी लाइफ में अच्छा इंसान नहीं बन पाएगा। जैसे कि example है इसका एंगर, गुस्सा, ठीक है, बहुत ज़्यादा गुस्सा अगर आपको आता है तो लोग आपको पसंद नहीं करेंगे। जेलसी, आपके अंदर जलन बहुत है, आप दूसरे की खुशी देख नहीं सकते, तो ऐसे इंसान को भी कोई पसंद नहीं करेगा, ठीक है। और हम कह सकते हैं एनवी, ठीक है, यानी कि किसी से इतना ज़्यादा जलना कि उसका नुकसान भी करने को आप तैयार हो जाओ, बदले की भावना होना, ठीक है। इस तरह की वैल्यूज़ अगर आपके अंदर है तो वो डिसवैल्यू होगी और वो आपको समाज में अच्छा नहीं बनने देगी। तो इसके साथ हमारा ये टॉपिक तो कवर हो गया। अब हम बात करते हैं classification of value education on the basis of comparison between values. देखिए कंफ्यूज नहीं होना, ये एक अलग चीज़ है, ये अलग चीज़ है। इसमें हमने क्या पढ़ा, सिंपल क्लासिफिकेशन, यानी कि वैल्यूज को हमने बांटा अलग-अलग कैटेगरीज में। अब हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, हम बांट रहे हैं वैल्यूज को और उनके बीच में कंपैरिजन कर रहे हैं, यानी उनके बीच में तुलना कर रहे हैं कि इस वैल्यू में और उस वैल्यू में क्या होता है, तुलना की जा रही है। तुलना के आधार पे हमने यहाँ क्लासिफिकेशन किया है। तो एग्जाम में जिस तरीके का क्वेश्चन पूछा जाएगा आप उस तरीके का आंसर लिखना। फर्स्ट आता है personal versus social value. Personal values क्या थी, जल्दी से बताइए। हाँ जी, बिल्कुल सही। पर्सनल वैल्यू मतलब एक व्यक्ति के अंदर क्या-क्या वैल्यूज हैं, और सो-, सो-, सोशल वैल्यू क्या था कि एक समाज में जहाँ आप रह रहे हैं वहाँ की वैल्यूज क्या हैं, ठीक है। Second, cognitive versus affective value. Cognitive का मतलब होता है दिमाग, दिमागी विकास। आपका दिमाग आपको क्या कह रहा है, आपके दिमाग मतलब आप कितने इंटेलिजेंट हैं, कितना आप, अ, क्रिटिकल थिंकिंग कर सकते हैं, कितना आप कोई डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं, वो सारी क्या है, कॉग्निटिव वैल्यूज।
और अफेक्टिव वैल्यूज़ का मतलब होता है इमोशनल होना। जब कोई इंसान दिमाग से नहीं दिल से सोचे, हम उसे बोलते हैं अफेक्टिव वैल्यूज़। ठीक है, इमोशंस के थ्रू आप जब कोई काम करते हैं। देखा होगा आपने, कुछ लोग जो है वो सिर्फ दिमाग की सुनते हैं, हर चीज़ में डिसीजन लेंगे दिमाग से लेंगे, और कुछ ऐसे होते हैं जो बोलते हैं भाई मैं तो सिर्फ अपने दिल की सुनता हूँ, जो मेरे दिल ने कहा मैं तो वही करूँगा। ठीक है, तो वो होगा आपका अफेक्टिव वैल्यूज। नेक्स्ट है universal versus cultural values. Universal का मतलब ऐसी वैल्यूज जो पूरे यूनिवर्स में सेम है, हर कोई उन्हें फॉलो करता है, जैसे ऑनेस्टी, फ्रीडम, जस्टिस, इस तरीके की चीज़ें। और cultural values का मतलब होता है जो सिर्फ किसी कल्चर के अंदर होती हैं, वो सिर्फ आपके कल्चर में होगा, औरों के कल्चर में वैसा नहीं होगा। जैसे कि मैरिजेस की अगर बात करें, हिंदू धर्म में अगर शादी होती है तो उसमें ज़्यादातर कौन सा ड्रेस होता है? अब तो थोड़ा सा ट्रेंड चेंज हो गया है, बट नॉर्मली हम यही बोलते हैं ना कि रेड, मैरून या पिंक कलर का होना चाहिए, है ना। और मुस्लिम्स में हरे रंग की ड्रेस होती है दुल्हन की, और अगर क्रिश्चियंस की बात करें उनकी वाइट होती है। ऐसा क्यों? क्योंकि उनका कल्चर, उनका रिलीजन उन्हें ऐसा करवा रहा है, है ना। तो हमारे यहाँ तो वाइट को अशुभ मानते हैं, तो वो उसको नहीं पहनेंगे। तो देखा आपने कि एक का कल्चर दूसरे के साथ मैच नहीं कर रहा। लेकिन यूनिवर्सल वैल्यू क्या है? शादी होना। दुल्हन तो हर धर्म में है, हर जाति में है, हर कल्चर में है, लेकिन दुल्हन क्या पहनेगी, कैसे करेगी, ये उसके कल्चर पर डिपेंड होता है। तो डिफरेंस क्लियर हो गया। नेक्स्ट आता है individual level versus systemic level classification, यानी कि एक इंसान क्या सोच रहा है, क्या कर रहा है, उसे बोलेंगे इंडिविजुअल। और जब सिस्टमैटिक लेवल आ जाएगा, यानी कि आप सिस्टम से एक सोसाइटी के अंदर क्या-क्या कर रहे हैं, एक अकेला इंसान नहीं, सिस्टम से एक सोसाइटी में जितने भी लोग हैं वो क्या-क्या काम कर रहे हैं, तो वो हो जाएगा सिस्टमैटिक। तो I think आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है ना। तो चलिए देर किस बात की, जल्दी से video को लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, और नेक्स्ट video में हम इसके आगे टॉपिक्स करेंगे। Have a good day.